कच्चा पक्का मकान का मामला आ रहा है, क्या है उसमें?
देखिए, सवाल ये पैदा होता है कि सन 1931 में ब्रिटिश इंडिया में भारत में पहली बार जाति आधारित जनगणना हुआ। 51 में हुआ, 1951 में हुआ तो उसको पब्लिक नहीं किया गया। ये पहली बार कम से कम भारत में तो नहीं, बिहार में सारी पार्टियों के माने एक तरफा तौर पर फैसले के नतीजे में जो जनगणना हो रहा है जाति आधारित, इस जनगणना का हम लोग समर्थन करते हैं। उसके पहले फेज का काम हो रहा है, जो भवन की गणना इस वक्त हो रही है, उसमें बड़ी त्रुटि है जिसकी तरफ हम लोगों ने मीडिया के माध्यम से इशारा किया है। और अभी हम माननीय मुख्यमंत्री जी को और जो सामान्य प्रशासन विभाग को है उसको अपनी चिट्ठी भिजवा रहे हैं कि 2011 में जो सेंसस हुआ है उसमें ऐसे मकान जिस पर छत नहीं है उसको कच्चा मकान लिखा गया और है भी। और ये जो गरीब लोग 2-4 हज़ार ईंट लेकर के अपनी दीवार खड़ी कर देते हैं, वह पक्का मकान के मानक को कहीं से पूरा नहीं करता है ना, और उस पर टीन का शेड भी तो पक्का लिखते हैं, ये बेईमानी है। और मामला यह है कि सरकार का खुद जो आपदा नियमावली है, आपदा नियमावली में जिन लोगों के घरों पे छत नहीं थे ऐसे मकान को कच्चा नहीं बल्कि झोपड़ी लिखा गया है। तो जब आप उसे लिखते हैं कच्चा मकान तो आप हमारी झोपड़ी नजर आती है आपको कच्चा मकान से झोपड़ी में, चूंकि कच्चा मकान का मुआवजा 95,000 है, झोपड़ी का 4100, हमारे कच्चा मकान को वहाँ झोपड़ी लिखते हैं, ये बेईमानी है। और दूसरी तरफ आज जो ईंट के 2-4 टुकड़ों को लेकर किसी ने दीवार बना दिया, ऊपर में छप्पर उसका टीन का है, चटाई का है, उसको पक्का मकान लिख रहे हैं। मैं माननीय मुख्यमंत्री से, सरकार से ये आग्रह करता हूँ और मैं निवेदन करता हूँ कि इस सर्वे को आप और फायदेमंद बनाइए, इससे आर्थिक दृष्टि से भी, क्योंकि माननीय मुख्यमंत्री जी की मंशा ये है कि जाति आधारित जनगणना का मतलब ये है कि जातियों की आर्थिक स्थिति, सामाजिक स्थिति बड़ी दयनीय है। तो ये कहीं ना कहीं से पक्का मकान लिखकर आप तो कह देंगे कि नहीं साहब उसकी स्थिति बहुत अच्छी है, तो इसमें बड़ी त्रुटि है, इसमें सुधार होना चाहिए और इसके लिए हम लोग कोशिश कर रहे हैं।